नमस्कार, मैं doctor Meenal Rajurkar, Art Hub India इस चैनल में आपका स्वागत है। Ek Kalakar इस सीरीज़ में आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे चित्रकार की, एक ऐसे कलाकार की जो जन्म से तो रशियन थे, पर भारतीय दर्शन और संस्कृति तथा प्राकृतिक सौंदर्य के प्रति वो असीम प्रेम रखते थे। उस कारण उनका निस्संदेह ही भारतीय कलाकारों में गणना करना उचित ही होगा। उस कलाकार का नाम है Nicholas Roerich. जैसे कि हमने कहा था उनका जन्म रशिया में हुआ था, तो उनका जन्म है 9 अक्टूबर अठारह सौ चौहत्तर में रूस के सेंट पीटर्सबर्ग के पास नोवगोराट करके शहर है, वहाँ उनका जन्म हुआ था। वो शहर धार्मिक वृत्ति का था, तो स्वाभाविकता से उन पर उसका असर हुआ। उन्होंने आरंभिक कला शिक्षण रशियन चित्रकार आर्खिप कुइंगजी से लिया था। नोवगोरड छोड़ के बाद में उन्होंने इटली, नॉर्वे, फ्रांस आदि देशों की भी यात्रा की। इंग्लैंड व अमेरिका में भी निवास किया, किंतु इन जगहों का उन पे, उनके चित्रों पे या उनके काम पे कोई भी असर नहीं हुआ। उन्होंने रशिया के सौंदर्य मतलब उत्तरी देश के तालाब, वन, पहाड़ आदि का प्राकृतिक सौंदर्य से मुग्ध होकर उन उस पर काव्य भी लिखे और उस पर चित्र भी बनाए। उसमें पवित्र झरना, सागर पार के मेहमान, ये आदि चित्र उनके प्रसिद्ध है। यूरोप और अमेरिका में उनकी चित्र प्रदर्शनियाँ हुई और लोगों ने काफ़ी प्रशंसा भी की, किंतु पाश्चात्य भौतिकवादी जीवन से वो उदासीन होकर भारत आए। यहाँ की भारत की संस्कृति, दर्शन और हिमालय के सौंदर्य को देखकर उनका मन मुग्ध हो गया। हिमालय के प्राकृतिक सौंदर्य को देखकर आत्मिक शांति प्राप्त करने का मार्ग मिला। उन्होंने जीवन के अंतिम 25 वर्ष अध्ययन, लेखन व हिमालय के दृश्यों के चित्रण में शांतिपूर्वक बिताए। अब वहाँ उन्होंने जो भी भारतीय संस्कृति, भारतीय कथाओं के बारे में सुना था, उनके उन्होंने अपने चित्रण में विषय बनाए। रोरिक बनारस, इलाहाबाद, कलकत्ता, मद्रास, मैसूर, हैदराबाद, इंदौर आदि जगहों पे भी गए थे। बनारस के दाता बुद्ध, कल्कि अवतार, भगवान श्री कृष्ण तथा इलाहाबाद में मैत्रेय, अरहट आदि चित्र उनके चित्रशैली के विशेष रहे हैं। युद्ध के समय पुरातन व ऐतिहासिक स्मारकों व कलाकृतियों की रक्षा के हेतु अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रयत्न करके रोरिक ने एक समझौता तैयार किया, जो रोरिक संधि नाम से जाना जाता है। रोरिक रविंद्रनाथ टैगोर के मित्र थे। वे एक दूसरे को आत्मिक बंधु समझते थे। रोरिक के परिवार में उनकी पत्नी एलिना जो लेखक थी और उनके दो पुत्र जिनमें से ज्येष्ठ का नाम है यूरी निकोलेविच जो ओरिएंटल स्टडीज़ के प्रोफेसर थे और वो रूस चले गए थे। दूसरे पुत्र थे स्वेतोस्लेव रोरिक, ये भी एक चित्रकार थे। ये बेंगलोर में रहते थे और इनकी पत्नी जो कि प्रसिद्ध अभिनेत्री देविका रानी थी। रोरिक ने कुछ कविता लिखी थी जो फ्लेम इन चालिके के नाम से प्रसिद्ध हुई। इनकी किताबों में art a predominant factor in archaeology, Russian art London, beautiful unity Bombay आदि किताबें शामिल हैं। के छोटे बेटे स्वेतोस्लेव और उनकी पत्नी जो कि उस काल की प्रसिद्ध अभिनेत्री थी देविका रानी, वो कुल्लू आए और उन्होंने कुल्लू के राजधानी जो नगर जहाँ रोरिक रहते थे उनके मकान को उन्होंने म्यूज़ियम के तौर पर रूपांतरित किया और वहाँ नगर में ही उन्होंने एक रोरिक आर्ट गैलरी के नाम से स्थापना की। ये आर्ट गैलरी रोरिक के कलेक्शन यहाँ देखने को आपको मिलते हैं। रोरिक के कुल्लू में बनाए हुए हम चित्र के बारे में अगर बात करते हैं तो उन्होंने हिमालय के आसपास घटने वाली छोटी छोटी घटनाओं को अपने चित्रों में स्थान दिया हुआ है। उसी तरह उन्होंने हिमालय पर गिरने वाला छाया प्रकाश, सूर्य का छाया प्रकाश और अलग अलग टाइमिंग में जो भी हिमालय का दर्शन होता है उन्होंने अपने चित्रों में दिखाया हुआ है। हिमालय के चित्रों में drop of life, Himalayas, pearl of searching, evening, Himalayas landscape आदि जैसे चित्र हैं हमने देखने को मिलते हैं। रोरिक के चित्र विषय वस्तु, अद्भुत रंगों का प्रयोग, धूप छाँव का चित्रण, ऊंचाई गहराई का प्रदर्शन, बादलों के अनेक रूप रंग, उसी तरह से प्रतीकों का उपयोग और अलग अलग उनके चित्रों की विशेषता है। इस कारण उन्होंने जो भी पर्वतों की जो चित्रण किया हुआ है उस कारण से उनको पर्वतों का कुशल चितेरा भी कहा जा सकता है। के चित्रों में हम देख सकते हैं कि विषय वस्तु जो था, मतलब विषय जो थे वो भारतीय थे, भारतीय संस्कृति उससे झलक रही थी, पर उनका चित जो साकार करने का तरीका था वो रशियन था। तो दोनों संस्कृति का मिलाप हमें इन चित्रों में, रोरिक के चित्रों में दिखाई पड़ता है। अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में इंटरनेशनल रोरिक मेमोरियल ट्रस्ट नाम से एक संस्था संगठित हुई, जहां प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी आए हुए थे। उन्होंने एक करोड़ का यहाँ सरकारी अनुदान भी दिया था, जिससे रूसी संग्रहालय अध्यक्ष और एक अन्य स्टाफ रखा गया। यहाँ एक ओपन थिएटर का भी निर्माण हुआ, एक आर्ट स्कूल भी चल रहा है। इस उपक्रम के कारण हमें भारत और रशिया में जो भी कला के बारे में रुचि है वो हमें दिखाई पड़ती है और उनमें जो सतर्कता है वो भी हमें दिखाई पड़ती है। इस तरह जो महान चित्रकार थे Nicholas Roerich, इन्होंने 13 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में अपनी अंतिम सांस ली।
Roerich art gallery के प्रांगण में इनकी एक मूर्ति स्थापित की हुई है। उसी तरह उनके कुछ सेल्फ पोर्ट्रेट्स है या उनके फुल पोर्ट्रेट्स जो है वो हमें इसी गैलरी में देखने को मिलते हैं। तो हमने आज Nicholas Roerich के बारे में जाना। अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए कलाकार के साथ Ek Kalakar सीरीज़ में। इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
Press the bell icon to get our new videos.